Welcome to AnandEnglishClasses. Dear students, पिछली बार मैंने अपना video lesson 7 Glimpses of India का अ बेकर फ्रॉम गोवा डाला था। आज इसी लेसन का सेकेंड पार्ट Coorg, उसका समरी मैं आप सबों के साथ शेयर करना जा, करने जा रहा हूं। उम्मीद है आप सबों को पसंद आएगा। Coorg हमारे भारत में एक ऐसा स्थान है जो अपनी खूबसूरती के लिए जाना जाता है और Coorg में कॉफी अत्यधिक मात्रा में पाया जाता है। यहाँ रेन फॉरेस्ट्स होते हैं और ये अपने मसालों के लिए भी बहुत अधिक जाना जाता है। आइए कुछ बातें करें इस Coorg के बारे में। Coorg कहाँ है, कैसा है। अगर आपने Mysore का नाम सुना होगा तो मैं बताऊं कि Mysore के पास ही एक और स्थान है Mangalore, और Mysore और Mangalore इन दोनों के बीच में, जी हां आपने सही सुना, Mysore और Mangalore के बीच में एक छोटी सी पहाड़ी है। ये जो छोटी सी पहाड़ी है वो बहुत ही सुंदर है, इतनी सुंदर कि इसे अगर आप देखेंगे तो आपके मुंह से अनायास ही निकल पड़ेगा कि ऐसा लगता है मानो धरती पर स्वर्ग उतर आया है और ऐसा लगता है जैसे किसी ने देवताओं के स्वर्ग से, देवताओं की राजधानी से एक छोटा सा स्वर्ग का टुकड़ा पृथ्वी पर लाकर रख दिया है। यह जो छोटी सी पहाड़ी है, यहाँ एक विशेष जाति के लोग रहते हैं और ये जो विशेष जाति के लोग हैं वो स्वयं पर बहुत ही गर्व करते हैं और ये स्वयं को योद्धा मानते हैं, अर्थात इनके खून में योद्धाओं वाला खून है। और अगर कभी मौका लगे Coorg जाने का तो आप निश्चित रूप से जाएं और Coorg में आप देखेंगे कि वहां की जो औरतें होती हैं, वहां की जो स्त्रियां होती हैं, वो बहुत ही सुंदर होती हैं। और ये जो Coorg है, छोटी सी पहाड़ी, यहाँ पर ढेर सारे वाइल्ड क्रिएचर्स अर्थात जंगली जानवर भी पर्याप्त मात्रा में पाए जाते हैं। Coorg का एक और नाम है, Coorg का एक और नाम है और ये दूसरा नाम है Kodagu. तो Coorg कह लें या Kodagu कह लें, ये दोनों ही एक ही स्थान है।
एक ही स्थान के दो नाम हैं। Karnataka तो आप जानते ही हैं, Karnataka का सबसे स्मॉलेस्ट डिस्ट्रिक्ट, सबसे छोटा डिस्ट्रिक्ट जो है वो Coorg है। और यहाँ हमेशा रेन फॉरेस्ट पाए जाते हैं, मसाले पाए जाते हैं और कॉफी पाए जाते हैं। यहाँ के जो रेन फॉरेस्ट हैं, जो एवरग्रीन रेन फॉरेस्ट है, वो इस डिस्ट्रिक्ट का, इस जिले का 30% कवर करता है। और मानसून के समय तो इतनी अधिक बारिश होती है कि पर्यटक यहाँ आने से परहेज ही करते हैं। अब पर्यटक आते कब हैं? तो सितंबर से लेकर, जी हाँ सही सुना आपने, सितंबर से लेकर मार्च महीने के बीच यहाँ पर्यटक आते हैं। और ऐसा लगता है कि उनके आने से, पर्यटकों के आने से Coorg में खुशहाली छा जाती है। ये सितंबर से लेकर मार्च तक का महीना जो होता है वो बिल्कुल ही परफेक्ट होता है, बिल्कुल ही सही होता है, क्योंकि मार्च, सितंबर से लेकर मार्च तक का वेदर, यहाँ का मौसम बड़ा ही अच्छा होता है। और यहाँ पर थोड़ी बहुत बारिश उस समय भी होती है, हल्की फुल्की बूंदाबांदी होती है। यहाँ जब आप पहुंचेंगे सितंबर से लेके मार्च के बीच में, तो आपको ऐसा जान पड़ेगा कि आप जो सांस लेते हैं, जिस हवा में आप सांस लेते हैं, वो हवा भी मानो कॉफी के सुगंध में मिक्स हो गया हो, मिल गया हो और एक अजीब सा वातावरण बन जाता है। कॉफी के यहाँ जो प्लांटेशन है या स्टेट्स हैं, तो जहां-जहां कॉफी प्लांटेशन है वहां आपको कॉलोनियल बंगलोज, कॉलोनियल बंगलोज का मतलब है वे बंगले जो ब्रिटिश अधिकारियों ने बनाया था, वो आपको हर कॉफी प्लांटेशन में देखने को मिल जाएगा। मुख्य मुख्य जो उसके कोने हैं, अर्थात कॉफी प्लांटेशन के चार कोने जो हैं, उन चारों कोनों पर आपको ये कॉलोनियल बंगलोज अर्थात ब्रिटिशर्स के बनाए बंगलो मिल जाएंगे। ये जो लोग होते हैं Coorg वासी जो होते हैं, तो Coorg के वासी, Coorg के निवासी बड़े ही खतरनाक होते हैं और ये स्वतंत्र लोग होते हैं। इन्हें स्वतंत्रता बड़ी पसंद है, यह मुक्त रूप से रहना पसंद करते हैं, स्वच्छंद रूप से रहना पसंद करते हैं। और इनके बारे में अलग-अलग कहानियां हैं कि ये Coorg के लोग जो हैं वो कहाँ से आए, किन के संतान हैं। तो इनके बारे में दो बातें हैं और दो बातें क्या है मैं आपको बताने जा रहा हूं। कुछ लोगों का मानना है कि इन Coorg वासियों के जो पूर्वज थे वो ग्रीक के थे, जबकि कुछ लोगों का मानना है कि इनके पूर्वज अरब के थे।
आइए हम शुरू करें पहली कहानी, पहली थ्योरी कि क्यों लोग मानते हैं कि यहाँ Coorg के जो निवासी हैं उनके पूर्वज ग्रीक के हैं। तो एक कहानी ये है कि अलेक्जेंडर की सेना जब हमारे भारत में प्रवेश उन्होंने किया था तो अलेक्जेंडर की सेना यहाँ से भी गुजरी थी, अर्थात इस छोटी सी सुंदर सी पहाड़ी से होकर गुजरी थी और उसके कुछ सैनिक, अलेक्जेंडर के कुछ सैनिक इम्प्रैक्टिकल हो गए, अर्थात अव्यवहारिक हो गए। उन्होंने आगे जाना और युद्ध करना शायद उचित नहीं समझा होगा और अलेक्जेंडर के कुछ सैनिक यहाँ रुक गए और उन्होंने यहाँ के जो लोकल लोग थे उन लोगों से बातचीत की और यहाँ की महिलाओं से विवाह किया। इसलिए ऐसा हो गया कि यहाँ की जो ट्रेडिशंस हैं, यहाँ की जो परंपरा है, वो अन्य लोगों से, अन्य परंपराओं से भिन्न है। और यहाँ चाहे शादी विवाह हो या और भी कोई religious rites हो, मतलब धार्मिक अनुष्ठान हो, वो हमारे हिंदू परंपरा और हिंदू धार्मिक अनुष्ठानों से अलग अल, बिल्कुल ही अलग है। दूसरी जो थ्योरी है कि इनके पूर्वज अरब की है, अरब के थे, वो कैसे, तो मैं बताता हूं आपको कि अलग-अलग धार्मिक अनुष्ठानों पर यहाँ के कुर्गवासी एक लंबा सा काला कोट पहनते हैं और ये काला सा कोट जो ये पहनते हैं इसे ये कुपिया कहते हैं। ये कुपिया कहते हैं, K U P P I A, Kuppia. और इनका जो ये ब्लैक कोट है वो बिल्कुल ही मिलता जुलता है कुफिया से, K U F F I A, Kuffia से, जो कि अरब के लोग पहनते हैं। तो चूंकि इनका ये धार्मिक अनुष्ठान पर पहनने वाला ब्लैक कोट अरब के धार्मिक अनुष्ठानों में पहनने वाला ब्लैक कोट से मिलता जुलता है, इसलिए लोग कहते हैं कि हो सकता है इनके जो पूर्वज हैं वो अरब के रहने वाले थे। अब ये जो Coorgi लोग हैं, यहाँ पर जब पर्यटक आते हैं तो यहाँ वो पर्यटक होटलों में नहीं ठहरते हैं, बल्कि यहाँ के जो मूल निवासी हैं उन मूल निवासियों के घरों में ठहरते हैं। और Coorgi लोग जो होते हैं वो बहुत ही आदर सत्कार करते हैं अपने अतिथियों का, और आदर सत्कार के साथ-साथ अनेकों वीरता की गाथा सुनाते हैं कि कैसे उनके बेटों ने, उनके पिताओं ने वीरता के कार्य किए।
अपने देश में एक Coorg regiment भी है और ये जो Coorg regiment है, सेना की Coorg regiment, यह हमारे भारतीय सैनिक या भारतीय सेना की सबसे अच्छी सेना मानी जाती है, सजी धजी सेना मानी जाती है। आपको मैं बताऊं कि हमारे जो फर्स्ट चीफ, आर्मी चीफ थे, General Cariappa, जी हाँ, first chief of the Indian Army General Cariappa, वो भी Coorgi थे, अर्थात वो भी Coorg के निवासी थे। अब एक बहुत ही विस्मयकारी, सरप्राइजिंग चीज मैं आपको सुनाने जा रहा हूं, वो ये है कि Kodavus जो हैं, अर्थात Coorgi जो हैं, यहाँ के जो मूल निवासी हैं, वो मात्र ऐसे भारतीय हैं जिन्हें ये परमिशन है कि वो फायर आर्म्स अर्थात बंदूक रख सकें, वो भी बिना लाइसेंस के। यह छूट भारत के किसी भी हिस्से में किसी भी नागरिक को नहीं मिली है कि बिना लाइसेंस के वो फायर आर्म्स रख सके, लेकिन यहाँ के लोगों को ही सिर्फ यह परमिशन है कि वो फायर आर्म्स रखे और वो भी बिना लाइसेंस वाली। आइए कुछ और बात करते हैं। यहाँ एक नदी बहती है जिस नदी का नाम है Kaveri. जी हाँ, सही सुना आपने, इस नदी का नाम है Kaveri. और Kaveri पहाड़ी से उतरते हुए Coorg के जंगलों में प्रवेश कर जाती है। इस नदी में, Kaveri नदी में एक खास प्रकार की मछली पाई जाती है जिसे महासिर कहते हैं। नाम सिर्फ महासिर है, आप ये मत समझिएगा कि इस मछली का जो सिर होता है वो बहुत बड़ा होता है। सिर्फ इस मछली का नाम है महासिर। और ये जो Kaveri नदी है, इस Kaveri नदी की पानी का पानी बहुत ही स्वच्छ होता है। आपको हर तरफ पानी ही पानी Coorg में दिखाई पड़ सकता है। यहाँ पर एक खास प्रकार की पक्षी पाई जाती है जिसे किंगफिशर के नाम से जानते हैं। तो अगर आप Coorg में हैं तो आपकी मुलाकात किंगफिशर से होगी, स्क्विरल से होगी, लंगूर से होगी। और ये जानवर जैसे मानो इन्हें, इन पक्षियों को, इन जानवरों को आपके साथ मिसचीफ करना बड़ा अच्छा लगता है, बदमाशी करना इन्हें अच्छा लगता है। ये कभी-कभार छुपकर, पेड़ों पर छुपकर पानी में आधा जूठा खाया हुआ फल फेंक देते हैं और पानी में जो तरंगें उत्पन्न होती है उन तरंगों को देखकर मानो वो आनंदित होते हैं। यहाँ Coorg में अक्सर आपको महावत दिख जाएंगे। महावत जो हाथियों को नियंत्रित करता है, हाथी की सवारी करता है। तो महावत अपने हाथियों को नहाते हुए, रगड़ते हुए Kaveri नदी के किनारे अक्सर दिख जाते हैं।
यहाँ पर इस जगह Coorg में मानो उत्साह उमंग बढ़ जाता है जब पर्यटक यहाँ रिवर राफ्टिंग के लिए आते हैं, नौका का आनंद लेने के लिए आते हैं। यहाँ कुछ पर्यटक रॉक क्लाइंबिंग के लिए भी आते हैं, पहाड़ों पर पत्थरों पर चढ़ने के लिए आते हैं और साथ ही साथ यहाँ मोटर बाइकिंग भी करते हुए लोग अक्सर मिल जाते हैं। यहाँ पर पर्यटक अक्सर ट्रेकिंग करते हुए पाए, पाए जाते हैं, पैदल यात्रा करते हुए पहाड़ों पर चढ़ना मानो उनको अच्छा लगता हो। यहाँ पर पक्षी, अलग-अलग प्रकार के पक्षी दिख पड़ेंगे, बीज मिलेंगे, बटरफ्लाइज मिलेंगे, ये सब आपको मानो हर जगह साथ देते हैं। कुछ ऐसे जानवर भी हैं जो बहुत ही आम हैं, अक्सर दिख पड़ते हैं। मैकाकास मिल जाएंगे, मालाबार स्क्विरल्स, लंगूर्स, सिलेंडर, ये सब आपको मिलेंगे और ऐसा लगता है मानो पेड़ में छिपकर ये आप पर नजर बनाए रखे हों। हालांकि आपको कुछ जंगली हाथी भी मिल जाएंगे। राइटर ने कहा है कि अगर कभी जंगली हाथी मिल जाए तो बेहतर है आप दूर ही रहें। यहाँ पर इस पहाड़ी Coorg में अगर आप कभी मौका लगे आप जाएं तो वहां से कुछ हिल्स और आपको दिख पड़ेंगे। एक है ब्रह्मगिरी हिल। अगर आप ब्रह्मगिरी हिल पर चल, चले जाते हैं तो ब्रह्मगिरी हिल पर चढ़ने के बाद बड़ा ही सुंदर दृश्य आपको दिख पड़ेगा। यूं कहें कि पूरा का पूरा Coorg आपको दिख पड़ेगा। और यहां से इस ब्रह्मगिरी से, ब्रह्मगिरी पहाड़ी से एक रोप ब्रिज जाता है, अर्थात मजबूत रस्सी का एक पुल आपको मिलेगा और उस मजबूत रस्सी के पुल पर चलते हुए आप एक आइलैंड तक पहुंच जाएंगे, एक द्वीप तक पहुंचते हैं। इस द्वीप का नाम है निसर्ग धाम। मैं फिर से बता दूं, इस द्वीप का नाम है निसर्ग धाम। ये जो द्वीप है, आइलैंड है निसर्ग धाम, यहाँ पर सिर्फ और सिर्फ बुद्धिस्ट मॉन्क्स आपको मिलेंगे। वैसे तो मॉन्क्स का मतलब भिक्षु होता है, लेकिन आप स्कॉलर समझें, अर्थात बुद्ध धर्म को मानने वाले प्रचारक, बुद्ध धर्म को मानने वाले बड़े-बड़े विद्वान यहाँ पर निसर्ग धाम में दिखने, दिख पड़ेंगे। और अगर आप तिब्बतन सेटलमेंट की बात करें तो तिब्बत के जो लोग हैं वो यहीं पास में रहते हैं और उस जगह का नाम है बायला कुप्पे। बायला कुप्पे में मत भूलिएगा, बायला कुप्पे में largest, India's largest Tibetan settlement है।
यहाँ के जो मॉन्क्स हैं, जो विद्वान हैं बुद्ध धर्म को मानने वाले, वो अलग-अलग रंगों के कोट में दिख पड़ते हैं और ये अलग-अलग रंग के कोट शायद इनके स्तर, इनके पदवी के अनुसार होता है। अगर भारत में कहीं पर भी शांति है तो वो Coorg में है। अगर किसी को तलाश है कि भारत का हृदय कहाँ बसता है और भारत में शांति कहाँ है, भारत की सुंदर आत्मा कहाँ है, तो मेरे विचार से उसे एक बार अपने जीवन काल में Coorg जाना ही चाहिए। इसी के साथ ये Coorg चैप्टर कंप्लीट हुआ। Thank you all. Hope you liked it. Don't forget to like, share and subscribe. Thanks a lot.